तो नमस्कार दोस्तों, किशोर बात कर रहा हूँ। दोस्तों देखिए, सोशल एडवर्ड के बारे में जो बहुत से बंदों की रिक्वेस्ट थी कि सर हमें एक कंप्लीट वीडियो बना के दीजिए जिसमें ज्वाइनिंग का भी बताया गया हो और टास्क कैसे कंप्लीट करना उसके बारे में भी बताया गया हो और पॉपअप कैसे ऑन करना उसके बारे में भी बताया गया हो। और कंप्लीट में एक वीडियो बना रहा हूँ, तो ध्यान से देखते रहिए कि किस तरह से आपको नए पर्सन को ज्वाइन करवाना है, कैसे उसका टास्क कंप्लीट करवाना है और किस तरह से उसको व्यू दिखाना है, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए सबसे पहले तो आपको लिंक मिला होगा, ठीक है। उस लिंक पे क्लिक करके ओपन करना है। देखिए ओपन कर लिया, ठीक है। हर पर्सन का रेफर आईडी मोबाइल नंबर ही होता है। देखिए ऑलरेडी लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको रेफर आईडी, स्पॉन्सर आईडी लगी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ अपना नेम फिल कर दीजिए, मोबाइल नंबर फिल कर दीजिए, ईमेल आईडी, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड, मेल या फीमेल, और डेट ऑफ बर्थ और सिटी और टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अब देखिए दोस्तों, आपके पास एक मे, मेल आएगा या फिर मोबाइल नंबर पे एक ओपीटी आएगा, ठीक है। तो उसमें आपको पासवर्ड मिलेगा, ठीक है। पासवर्ड और अपना जो सोशल एडवर्ड में जो मोबाइल नंबर आप डाल रहे हो वो आपकी स्पॉन्सर आईडी होगी। पासवर्ड और मोबाइल नंबर डाल के आप लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। लॉगिन करने के बाद देखिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने अपना डैशबोर्ड ओपन कर लिया, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको एक यहाँ टास्क कंप्लीट करने के लिए एक लाइन लिखी मिलेगी, तो उसको आप पढ़ लेना अच्छी तरह से। अब देखिए टास्क तो मैं कंप्लीट करके नहीं बता सकता क्योंकि मैं ऑलरेडी इसके अंदर टास्क कंप्लीट कर चुका हूँ, तो फिर से मेरे पास टास्क आएगा नहीं, तो मैं आपको करके तो नहीं बता सकता, लेकिन उसकी जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको टास्क कंप्लीट करने के लिए एक फेसबुक पेज मिलेगा, उसको लाइक करना है। जैसे ही आप फेसबुक पेज को लाइक कर लोगे तो आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही आपको एक यूट्यूब का चैनल मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकन का जो ऑप्शन है उसको भी दबा देना है, ठीक है। अब देखिए आपको फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको एक फ्लिपकार्ट की एप्लीकेशन मिलेगी, उसको डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करके सिर्फ 2-3 सेकंड के लिए ओपन रखना है, फिर बैक आना है, ठीक है। बैक आके फिर से आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको एक बी टू आर एफ के नाम से एक एप्लीकेशन मिलेगी, उसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद आपको टास्क फिनिक्स फिनिश का ऑप्शन नीचे दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आपको एक कन्फर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके अपनी आईडी को एक्टिव कर लेना है, ठीक है। ये तो हो गई I D I D active करने की प्रोसेस। अभी देखिए आईडी एक्टिव करने के बाद आपको क्या करना है, अपना पॉपअप ऑन करना है, ठीक है। ये सिर्फ एक बार करना होता है, मोबाइल में पॉपअप ऑन नहीं होता जो नया पर्सन होता है, ठीक है। तो पॉपअप ऑन कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर देखिए ये तीन डॉट आपको यहाँ दिखाई देंगे, इस तीन डॉट पे आपको क्लिक करना है।
ठीक है। देखिए तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा आपको, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए नीचे साइड सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये पॉपअप का जहाँ आपको ऑप्शन मिले उसको अलाउड कर देना है, ठीक है। देखिए मेरा अलाउड है, आप उसको अलाउड कर दीजिएगा, ठीक है, यहाँ से, ठीक है, ओके। अब देखिए बैक आना है। बैक आने के बाद आपका अब जो काम बचा है वो है सिर्फ ऐड देखने का। रोज़ सिर्फ आपको यही काम है कि ऐड कैसे देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ टुडे ऐड स्टूडी दिखा रहा है, ठीक है, जो स्पॉन्सर आईडी के नीचे जो ऑप्शन है टुडे ऐड स्टूडी, मेरा सीन दिखा रहा है, ठीक है, आपका पेंडिंग दिखाएगा यहाँ, ठीक है। तो मोर इन्फो पे क्लिक करना है यहाँ। मोर इन्फो पे क्लिक करने के बाद ये देखिए बीस ऐड आपके सामने खुल के आ जाएंगी, ठीक है। देखिए जिस तरह से चार चार ऐड का ये बॉक्स आ रहा है मेरे पास, इस तरह से आपके पास बीस ऐड का एक बॉक्स खुल के आ जाएगा सामने। तो इनको आपको बारी बारी से एक एक ऐड को ओपन करना है। जैसे कि यहाँ आप मेरे में सीन लिखा है, यहाँ यहाँ आपको व्यू व्यू मिलेगा। तो जैसे ही आप व्यू पे क्लिक करोगे तो इस तरह से एक ऐड आपके सामने खुल के आ जाएगा। देखिए मैं दिखा देता हूँ। देखिए कोई भी ऐड खुलेगा, ठीक है, या फिर कोई यूट्यूब का चैनल खुलेगा, कुछ भी खुले, इस व्यू पे आप क्लिक करना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद जो भी खुले आपके सामने, इसको सिर्फ दो तीन सेकंड के लिए देखना है और फिर बैक कर देना है, ठीक है। यहाँ व्यू की जगह आपके में सीन आ जाएगा, सीन आ जाएगा तो आपका ऐड कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से सेम बीस ऐड आपको रोज़ देखना है। ये नहीं है कि ये काम आपको एक ही दिन करना है, ये काम आपको रोज़ करना है, ठीक है। और रोज़ करने से देखिए दोस्तों होगा क्या, आपको सेल्फ का मिलेगा नौ रुपये, ठीक है। और यही काम आपको अपनी टीम से करवाना है। टीम अगर व्यू देखती है तो टीम से आपको सेवन लेवल तक इनकम होगी, ठीक है, और इनकम भी अच्छी खासी होगी, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया व्यू कैसे देखना है। अभी देखिए मैं और थोड़ी प्रोसेस आपको समझा देता हूँ। अभी देखिए टीम कहाँ देखते हैं, ठीक है, my to my total team, ठीक है, इस व्यू पे आपको क्लिक करना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद ये देखिए जितनी भी आपकी टीम होगी वो यहाँ शो करेगी। देखिए मेरा चौरानवे का टीम है अभी। और देखिए मैं मोर इन्फो पे क्लिक करता हूँ। मोर इन्फो पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह से सेवन लेवल खुल के सामने आ जाएगा। अब जिस लेवल में आप चेक करना चाहो कि मेरी कौन सी लेवल में कितने बंदे हैं, कितने बंदों ने ऐड देखा है, कितने बंदे अभी पेंडिंग में हैं और कितने बंदे एक्टिव हैं और कितने बंदे नॉन एक्टिव हैं, ठीक है, उन सभी का यहाँ आईडी शो करेगा और मोबाइल नंबर शो करेगा। आप उनसे बात भी कर सकते हैं और उनको ऐड देखने के लिए बोल भी सकते हैं। तो देखिए एक मैं सिंपल सी एक ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं कोई भी एक ओपन कर लेता हूँ। देखिए जिस तरह से मेरा सेकंड लेवल में बीस आइडिया हैं, ठीक है, तो बीस आइडियो में से देखिए ये तो जो पर्सन होगा उसका नाम होगा कि कौन पर्सन है, ठीक है, और ये स्पॉन्सर का नाम होगा। यहाँ देखिए, ये देखिए सीन सीन, जहाँ सीन सीन आपको दिखाई दे रहा है ना, उस पर्सन ने आज का ऐड कंप्लीट कर दिया है, और जहाँ पेंडिंग दिखाई दे रहा है ना, उस पर्सन ने अभी तक ऐड नहीं देखा है, ठीक है। और सामने आईडी स्टूडियो में सभी एक्टिव दिखा रहे हैं, तो सभी बंदे एक्टिव हैं। और ये देखिए एक यहाँ नॉन एक्टिव भी है, ठीक है। तो इस बंदे ने अभी तक अपना जो चैलेंज मान लो या फिर टास्क मान लो, कुछ भी मान लो, वो अभी कंप्लीट नहीं किया। जैसे कि फेसबुक पेज को लाइक करना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, वो काम इसने अभी तक नहीं किया है, तो ये नॉन एक्टिव है, ठीक है, कर लेगा, कोई बात नहीं, ठीक है। और जो पेंडिंग दिखा रहे हैं ना, उसने अभी तक व्यू देखा नहीं है, ठीक है। जैसे ही वो व्यू देखेंगे तो यहाँ सीन दिखाई देगा। तो दोस्तों ये थी सोशल एडवर्ड की कंप्लीट जानकारी, ऑप्शनों के बारे में जानकारी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो को सेव करके भी ज़रूर रखना, क्योंकि ये वीडियो आपकी टीम को जो नए यूज़र हैं उनको समझाने में बहुत ही काम आएगा। Okay, thank you.